लगातार पूजन अर्चन के बाद प्रधानमंत्री ने परिक्रमा की और इस पूरे मंदिर में जो मंदिर बनने वाला है श्री कल्कि धाम में, उसकी यहाँ पर शिलान्यास की प्रक्रिया में ये बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि अगर आप कोई भी पूजन करें तो उसे पूरा या फिर पूर्ण करने के लिए उसकी परिक्रमा की जाती है। भगवान श्री विष्णु की परिक्रमा का बहुत महत्व है। श्री कल्कि धाम में भी भगवान के ही अवतार को, भगवान श्री विष्णु के अवतार को, और ये शिलान्यास के साथ यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो शिला रखी हुई है उस पर नाम लिखते हुए मंदिर का मॉडल और उसके साथ यहाँ पर बड़ी ही खूबसूरती से सजा हुआ पूरा मंच, जो गर्भगृह है, जो गर्भगृह बनेगा मंदिर का, वो आप देख रहे हैं कैसे स्वस्ति वचन और मंत्रोच्चारण के साथ यहाँ पर लगातार ये पूजन अर्चन हो रहा है। भीड़ देखते ही बनती है, हर व्यक्ति यहाँ पर पहुंचकर उस पूरे गर्भगृह के इलाके में यहाँ पर रहना चाहता है, देखना चाहता है। और जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी वहाँ तक सिर्फ और सिर्फ आपको अगर कुछ सुनाई देगा तो मोदी और योगी की यहाँ पर लोगों के द्वारा लगाई गई गुंजायमान हो रही भावनाएं। साथ ही साथ आपको ये तस्वीर दिखा रहे हैं कि किस तरह से हर व्यक्ति खड़े होकर तस्वीर लेना चाहता है और देखना चाहता है। देखिए, महत्वपूर्ण बहुत है ये, क्योंकि अभी तक जिस तरह से राम मंदिर अयोध्या की बात हो रही थी और अब सीधे श्री कल्कि धाम जो कि विष्णु के अवतार हैं, अब उनका मंदिर, बहुत बड़ी बात इसलिए क्योंकि जिस तरह से भी राजनीति चल रही है उसके अनुसार भी अगर आप देखें तो अब प्रधानमंत्री आचार्य प्रमोद कृष्णन से यहाँ बातचीत करते हुए, क्योंकि प्रमोद कृष्णन आचार्य जी का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा है, तो महत्वपूर्ण ये है कि उन्होंने किस तरह से कानूनी लड़ाई लड़ी है, जहाँ पर एक दशक पहले मंदिर को जब स्थापना होनी थी तब उसे रोक दिया गया था, लेकिन उसके बाद अब स्थापना हो रही है, शिलान्यास हो रहा है। कैमरा पर्सन मनोज त्रिपाठी के साथ मनोज्ञा लोईवाल, संभल, ABp news.